हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saurabh. आज की वीडियो में आपको पांच ऐसी चीजें बताने वाला हूं जिन्हें आपको धनतेरस के दिन नहीं खरीदना चाहिए। धनतेरस से पांच दिवसीय दीपोत्सव की शुरुआत हो जाती है और इस त्योहार पर खरीदी का विशेष महत्व होता है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन धन और समृद्धि के त्योहार पर किसी वस्तु की खरीदारी करना बहुत शुभ होता है, लेकिन ध्यान रखें कि इस त्योहार पर कुछ चीजें आपके घर में नकारात्मकता ला सकती हैं। तो आइए आज की वीडियो में हम आपको पांच ऐसी चीजें बताने वाले हैं जिन्हें आपको खरीदने से बचना चाहिए। नंबर वन, लोहे की बनी वस्तुएं। धनतेरस के त्योहार पर आपको लोहे की वस्तुओं को खरीदने से बचना चाहिए। भारतीय पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान कुबेर, जो धन के देवता हैं, इस अवसर पर लोहे के उत्पाद खरीदने वालों पर अपनी कृपा नहीं बरसाते हैं। इसके अतिरिक्त आपको स्टील से बनी वस्तुओं को भी खरीदने से बचना चाहिए, क्योंकि यह धातु भी लोहे का ही एक रूप होती है। नंबर टू, तेज धार वाली वस्तुएं। अगर आप चाकू, कैंची, कटर, ब्लेड, कुल्हाड़ी, तलवार या उस तरह जैसी कुछ तेज धार वाली चीजें खरीदने की योजना बना रहे हैं तो इनमें से किसी भी चीज को अभी ना खरीदें। ऐसा माना जाता है कि ऐसी वस्तुएं राहु अर्थात अशुभ संकेतों से जुड़ी होती हैं और धनतेरस के दौरान इससे बचना सबसे अच्छा होता है। लेकिन अगर आपको इनमें से किसी भी वस्तु की बहुत जरूरत है तो उन्हें त्योहार से पहले ही खरीद लेना चाहिए। नंबर थ्री, काले रंग के सामान भी ना खरीदें। काला रंग कई लोगों के लिए एक पसंदीदा रंग हो सकता है, लेकिन धनतेरस के दिन किसी भी काले रंग की चीज को खरीदने से बचना चाहिए। ज्योतिषियों का मानना है कि यह रंग दुर्भाग्य से जुड़ा होता है, क्योंकि यह अंधेरे का प्रतिनिधित्व करता है। यहाँ तक काले रंग की एसेसरीज, फुटवियर, डेकोरेट आइटम आदि कोई भी चीजों को नहीं खरीदना चाहिए। नंबर फोर, कांच से बने उत्पाद। कांच से कई अंधविश्वास जुड़े हुए हैं और धनतेरस पर कांच की चीजें खरीदना भी अशुभ माना जाता है। ज्योतिषियों का मानना है कि कांच राहु के साथ जुड़ा हुआ है और त्योहार के दौरान इसे खरीदने से घर में नकारात्मकता का प्रवेश होता है। इसके साथ ही इस त्योहार के मौके पर अपनी कांच की क्रॉकरी का इस्तेमाल करने से भी बचना चाहिए। नंबर फाइव, खाली बर्तनों को ना खरीदें। धनतेरस के दिन बर्तनों को खरीदना शुभ माना जाता है, लेकिन ऐसी भी मान्यता है कि किसी भी खाली बर्तन को नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि इससे उल्टा असर पड़ता है। धनतेरस के दिन अगर आप कोई बर्तन खरीद रहे हैं तो उसमें जल भरकर घर ला सकते हैं। अगर आप चाहो तो जल की जगह चावलों का भी प्रयोग कर सकते हैं। जब आप उन बर्तनों को घर ले जाएं तो उन्हें तुरंत ही पानी से भर दें और फिर उसे लेकर अपने घर में प्रवेश करें। तो ये थी पांच ऐसी चीजें जिन्हें आपको धनतेरस के दिन खरीदने से बचना चाहिए। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक और अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत।